साथियों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। न थके कभी पैर, न कभी हिम्मत हारी है। न थके कभी पैर, न कभी हिम्मत हारी है। जज्बा है परिवर्तन का ज़िंदगी में, इसलिए सफ़र जारी है। साथियों, आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Mobarak snake saver पर एक bird B A double R E D bird wolf snake किस तरह छिपकली के चंगुल में फंस चुका है। हालांकि इसका मुख्य भोजन छिपकली है, लेकिन आज ठीक उल्टा हो चुका है। छिपकली इसे खाने के लिए रेडी हो गया है। देखना दिलचस्प होगा कि छिपकली सांप को खाता है या छिपकली छिपकली सांप को खाता है या सांप छिपकली को खा जाता है। ये जो सांप देख रहे हैं, ये ज़्यादातर घर के अंदर ही रहना पसंद है। ये चौखट में, फटा हुआ दीवार में और ख़ास करके साथियों, भारत देश का सबसे जहरीला सांप का हम शकल है। अक्सर ये सांप लोगों को काट लेता है और लोग समझते हैं हमें करैत सांप ने काट लिया और ओझा के घर चले जाते हैं। ये बिना जहर वाला बर्ड उल्फ स्नैक, ये बिल्कुल स्वस्थ है और ज़िंदा है, इसीलिए ये पूरे तेज़ी से दबाव बना रहा है छिपकली के ऊपर, लेकिन छिपकली उसके मुंह को ही पकड़ लिया है। साथियों, खास करके आप बिना जहर वाला सांप अगर डस ले तो किस तरह पहचान करें। बिना जहर वाला सांप डस ले तो किस तरह पहचान करें, इसके लिए आपको वीडियो का अंत तक ज़रूर देखना होगा। बिना जहर वाला में बहुत सारा दांत गड़ा होता है और जहरीला सांप होने से उसमें दो ही दांत होता है। तो बिना जहर वाला में आप सबसे पहले अच्छी तरह से डिटॉल या साफ़ सुथरा, खास करके साबुन या डिटॉल से साफ़ सुथरा कर लें। यदि जहरीला सांप काटा है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें और बिना जहर वाला काटा है तो डिटॉल सेवलॉन से साफ़ सुथरा करके एक टीटी इंजेक्शन ज़रूर लगा लें। यही कारगर इलाज है साथियों।
साथियों, पता नहीं अब ये छिपकली को, जैसे हमें लगता है छिपकली ही सांप को खा लेगी। ये घरेलू लिजर्ड है और दोनों में हमें लगता है कुछ देर तक फाइट हुआ होगा। यही जीवन चक्र है। और वीडियो देख के ऐसा प्रतीत होता है कि दोनों ही स्वस्थ है और जिंदा है। साथियों, फिर एक बार हम दोहराना चाहते हैं कि ये जो है बर्ड वुल्फ स्नैक, ये ज़्यादा लंबाई नहीं होती है, बस इसी तरह का ये लंबा है, होता है। और इसमें ब्लैक कलर में देखिएगा मोटा मोटा धारी धारी वाइट वाइट है। और अगर ये असली करैत होता, कॉमन करैत होता, तो इसमें सादा सादा पतला पतला में होता। Thanks sir, जय हिंद।